दोस्तों, दही एक लाजवाब हेल्दी फ़ूड है। आप सब दही खाते हो या नहीं? ज़रूर खाते होंगे। इसको खाने से हज़ारों फ़ायदे मिलते हैं, लेकिन अक्सर कई लोगों को दही खाने से कुछ प्रॉब्लम्स भी हो जाती हैं और वो दही नहीं खा पाते हैं। जैसे कई लोगों को दही खाने से स्किन प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, कई बार बाल झड़ने लगते हैं, कई बार बुखार हो जाता है, कई बार जुकाम, खांसी या साइनस की प्रॉब्लम हो जाती है, कई बार अपच यानी इंडाइजेशन की प्रॉब्लम हो जाती है, एसिडिटी भी कई बार हो जाती है और भी कई प्रॉब्लम्स दही खाने से पैदा हो सकती हैं। सवाल यह है कि हेल्दी होने के बावजूद भी दही से इतनी प्रॉब्लम्स क्यों हो जाती हैं? दही कोई खराब चीज़ नहीं है, लेकिन हमें ये पता ही नहीं होता है कि दही को किस तरीके से खाना चाहिए और किस टाइम खाना चाहिए। मतलब दही खाते समय हम बहुत सारी गलतियाँ कर देते हैं, उनकी वजह से प्रॉब्लम्स पैदा हो जाती हैं। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि दही खाते समय आपको कौन कौन सी सावधानियाँ रखनी है, कौन कौन सी गलतियाँ आप ऑलरेडी कर रहे हैं जो आपके अंदर इस तरह की प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रही हैं, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से समझ जरूर लीजिएगा। सबसे पहले मिस्टेक जो हम सभी दही खाते समय करते हैं वो ये कि दही को मीठा या नमकीन बनाने के लिए इसमें नमक या चीनी डाल देते हैं। आप बेशक दही को मीठा या नमकीन करके खाएँ, लेकिन इसके लिए दही में जो चीज़ हम डालते हैं, चीनी या सफ़ेद नमक, वो सही नहीं होता है, वो नुकसान पहुंचाता है। इन दोनों चीज़ों की प्रोसेसिंग में बहुत सारे केमिकल्स का यूज़ किया जाता है और उन केमिकल्स का असर आपकी बॉडी पर पड़ने लग जाता है। चीनी या नमक दही में डालने से दही में मौजूद हेल्दी बैक्टीरिया खत्म हो जाता है, जिससे फायदे की जगह नुकसान होने लग जाते हैं। तो इसका सोल्यूशन ये है कि आप दही को मीठा करने के लिए शहद इसमें डाल सकते हैं, धागे वाली मिश्री इसमें डाल सकते हैं, या फिर गुड़ भी आप दही में डालकर मजे से खा सकते हैं। इसी तरह दही को नमकीन करने के लिए आप इसमें काला नमक मिला सकते हैं या फिर सेंधा नमक भी आप दही में डाल सकते हैं। दूसरी कॉमन मिस्टेक है कि हम दही को रात में इस्तेमाल करते हैं। रात में इस्तेमाल करने से हमें फायदे की जगह नुकसान हो सकता है, क्योंकि आयुर्वेद के अनुसार सूरज छिपने के बाद हमारी बॉडी का टेम्परेचर कम होने लगता है और हमारी बॉडी में कफ दोष बढ़ने लगता है और दही खाने से बॉडी में कफ दोष बढ़ता है। इसकी वजह से रात में खाए हुए दही से बॉडी में बलगम बनने लग जाता है, हमें जोड़ों में दर्द हो सकता है, हमें खांसी हो सकती है, सांस लेने में तकलीफ हो सकती है और हमारा डाइजेशन भी कमजोर हो सकता है। इसलिए आप दही को सनसेट के बाद रात को कभी भी नहीं लें। तीसरी कॉमन मिस्टेक है दही को गलत चीज़ों के साथ कंबाइन कर देना। आप जानते हैं कि दही एक एनिमल सोर्स ऑफ फूड है और इसमें लाइव बैक्टीरिया होते हैं, तो अगर आप इसे किसी ऐसी चीज़ के साथ कंबाइन कर देंगे जो आयुर्वेद के अनुसार इसके साथ मेल नहीं खाती है, तो उससे आपको बॉडी पर गलत असर भी पड़ सकता है। दही के दो ऐसे कॉम्बिनेशन जो हम ज़्यादातर खाते हैं वो हैं बूंदी और खीरा। बूंदी और खीरे का रायता घर घर में खाया जाता है, लेकिन आपको हैरानी होगी कि ये दोनों ही चीज़ें दही के विरुद्ध हैं। बूंदी फ्राई करके बनाई जाती है और कोई भी ऑयली चीज़ दही के साथ कॉम्पेटिबल नहीं होती है। घी या तेल दही के साथ मिक्स करके खाने से आपकी बॉडी में चर्बी बढ़ने लगती है और दही आपको फायदे की जगह नुकसान करने लगता है, क्योंकि फिर ये डाइजेस्ट बहुत मुश्किल से होता है।
इसी तरह से फिश को भी दही के साथ कभी भी नहीं खाना चाहिए। केला जो होता है उसके साथ भी दही को नहीं खाना है, खट्टे फलों के साथ भी दही को नहीं खाना है, अंडे के साथ भी दही को नहीं खाना है और बैंगन के साथ भी दही को आपको नहीं खाना है। ये सब दही के विरुद्ध होती हैं और बॉडी को नुकसान पहुंचाती हैं, तो इससे हमेशा बचें। आप इसे फॉलो कीजिए और मेरे ऐसे ही बहुत आसान घरेलू नुस्खे देखते रहने के लिए मेरे चैनल Sachin Goyal को सब्सक्राइब कीजिए।